Hello everyone, I'm Amit Tiwari for Amit Tiwari dot net और ये है local seo सीरीज का नया वीडियो। आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स के बारे में जो आपकी लिस्टिंग को 100% परफॉर्मेंस से रोकती हैं। आपकी लिस्टिंग एक वेब प्रॉपर्टी है और अगर इस वेब प्रॉपर्टी के सारे के सारे ऑप्शंस को सही से सेट नहीं किया जाएगा तो आपकी लिस्टिंग कभी भी टॉप परफॉर्म नहीं कर पाएगी। अगर आपकी लिस्टिंग टॉप थ्री रैंक में आ रही है तो भी उसको कम ट्रैफिक मिल रहा है, आपको कम लीड मिल रही है। और इन ट्रैफिक और लीड्स और रैंक के इशू को सॉल्व करने के लिए आज के वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कस करने जा रहे हैं। सो हम स्टार्ट करेंगे कुछ ऐसी प्रॉब्लम से जो बहुत ही कॉमन है और इसके बाद धीरे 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 लास्ट पॉइंट तक हम आते आते देखेंगे उस प्रॉब्लम को जो बहुत सारी लिस्टिंग्स के साथ में दिखाई देती है, लेकिन एक्चुअली में सॉल्व बहुत कम लोग कर पाते हैं। सो प्रॉब्लम नंबर एक पर आ जाते हैं और ये प्रॉब्लम नंबर एक है आपकी लिस्टिंग के टाइटल में नाम में कीवर्ड का होना। सो, आपकी लिस्टिंग के टाइटल में अगर कीवर्ड आपने ऐड किया है तो कुछ दिनों तक रैंक करेगी, बट then इसके बाद लिस्टिंग सस्पेंड हो जाएगी। नाउ टाइटल में कीवर्ड ऐड करने पर जब भी लिस्टिंग कोई सस्पेंड होती है तो उसके रीइंस्टेट होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, बिकॉज गूगल एम्प्लॉइज को भी पता है कि आपने ये ट्रिक यूज की थी अपनी लिस्टिंग को टॉप रैंक पर लाने के लिए, और वो बहुत कम ऐसी लिस्टिंग को वापस रीइंस्टेट करते हैं। कहते हैं सर सलामत तो पगड़ी हजार। अगर लिस्टिंग सस्पेंड हो जाएगी तो चाहे जो रैंक आ रही हो उससे क्या फ़ायदा है, फिर तो लीड आनी बंद हो जाएंगी ना। और ऐसा भी नहीं कर सकते कि आप उसी एड्रेस पर सेम एड्रेस पर जाकर दूसरी लिस्टिंग बना लें। तो पहले से ही ये ऑप्टिमाइजेशन करके रखना है। अगर आपकी लिस्टिंग के टाइटल में अभी कीवर्ड है या सिटी का नाम है तो उसे हटा लो, प्रॉब्लम आ सकती है। प्रॉब्लम नंबर दो, गलत कैटेगरी का सेलेक्ट होना। आपका बिजनेस किस कैटेगरी में लिस्ट किया गया है उसी से डिपेंड करता है कि आपको कितनी लीड्स आएंगी और कितनी अच्छी लीड आएंगी। अगर आप एक डेंटिस्ट हैं और आपने डॉक्टर कैटेगरी को सिलेक्ट किया हुआ है तो कैसे अच्छी लीड्स आएंगी? जो लोग खांसी बुखार के लिए डॉक्टर ढूंढ रहे हैं वो डेंटिस्ट के पास नहीं आएंगे और आप परेशान होते रहेंगे कि ना मुझे रैंक मिल रही ना मुझे ट्रैफिक मिल रहा है। या फिर अगर आपकी जो लिस्टिंग है वो एक डेंटल क्लिनिक के लिए है और आपने कैटेगरी में डेंटिस्ट यानी कि पर्सन सेलेक्ट कर रखा है, प्लेस की जगह पर्सन अगर आपने सेलेक्ट कर रखा है तो भी आपको सही रैंक भी नहीं मिलेगी और आपको सही ट्रैफिक भी नहीं मिलेगा। सो, ये ज़रूरी है कि आप अपनी बिजनेस लिस्टिंग के हिसाब से कैटेगरी सेलेक्ट करें और जब आप कैटेगरी सेलेक्ट करने जा रहे हैं तो एक ब्रॉड कैटेगरी सेलेक्ट करें। May be it is possible कि आपका जो क्लिनिक है वो किसी खास टाइप की डेंटल सर्जरी करता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उस खास टाइप को ढूंढें। डेंटल क्लिनिक आप एक ब्रॉड कैटेगरी को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप एक थाई रेस्टोरेंट चला रहे हैं तो जरूरी नहीं कि आप थाई रेस्टोरेंट कैटेगरी को ही सेलेक्ट करें, रेस्टोरेंट ब्रॉड कैटेगरी को सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका बिजनेस पुराना है और उस पर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आता है, बहुत ज़्यादा कॉल्स आती हैं, आपका बिजनेस ऐसा नहीं है जिसको अभी अभी पब्लिसिटी की ज़रूरत है, तो वहां पर आप थाई कैटेगरी या जो you know specific category है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, ब्रॉड कैटेगरी को आप छोड़ सकते हैं। सो, जितने भी नए बिजनेस हैं, नई लिस्टिंग है, वो ब्रॉड कैटेगरी को सेलेक्ट करेंगे और जितने भी पुराने बिजनेस हैं, ऑलरेडी सक्सेसफुल बिजनेस हैं, वो नैरो कैटेगरी को सेलेक्ट करेंगे। ये काम थोड़ा सा समझने में मुश्किल लग रहा है, लेकिन अगर इतना ईजी होता तो फिर SEO की जरूरत क्यों पड़ती। तो इसीलिए थोड़ा सा ये माइन्यूट सा डिफरेंस है, इसको समझ के और इसके बाद इसी बेस पर अपनी लिस्टिंग की कैटेगरी को सेलेक्ट करें। प्रॉब्लम नंबर तीन है आपकी फोटोज। यस I know आपने फोटोज बहुत सारी अपलोड कर रखी हैं and it's all good, but अगर आप अपनी लिस्टिंग की परफॉर्मेंस को इंप्रूव करना चाहते हैं और उसको सेफ रखना चाहते हैं, सस्पेंशन से बचाना चाहते हैं, तो अपने फोटो सेक्शन में ग्राफिक्स को पोस्ट करना बंद करिए। अगर आपने कोई ग्राफिक बनवाया है, अगर आपका कोई ऑफर है, इवेंट है, कुछ भी हो रहा है, उसके लिए अगर आपने ग्राफिक बनवाया है तो आप ग्राफिक को पोस्ट करेंगे अपडेट सेक्शन में, gmb की पोस्ट के सेक्शन में, फोटो सेक्शन में अपलोड नहीं करना है। फोटो के सेक्शन में सिर्फ फोटो होनी चाहिए, वो वाली फोटो जो डीएसएलआर से ली जाती है, फोन से ली जाती है, जिसमें आपके कस्टमर है, आपका स्टाफ है, आपका प्रोडक्ट है, आपका व्हीकल है, आपका स्टोर है, छत का फोटो है, कबूतर का फोटो है, कुछ भी हो, लेकिन ग्राफिक नहीं लगाना है। ग्राफिक लगाएंगे लिस्टिंग सस्पेंड भी हो सकती है और उसकी परफॉर्मेंस तो पक्का डाउन रहेगी। प्रॉब्लम नंबर चार, सर्विसेज को प्रोडक्ट सेक्शन में ऐड करना। बहुत सारे झोला छाप मास्टर क्लास वाले इस ज्ञान को अलग-अलग जगहों पर झोंक रहे हैं कि आपको gmb listing में अपने सर्विसेज को प्रोडक्ट सेक्शन में ऐड कर देना चाहिए, बिकॉज प्रोडक्ट सेक्शन में आप you know prices की इंफॉर्मेशन दे सकते हैं वगैरह वगैरह। गूगल के इंजीनियर्स भांग खाकर नहीं बैठे हुए हैं, उन्हें पता है कि सर्विस क्या होता है, प्रोडक्ट क्या होता है। अगर आप सर्विसेज का कंटेंट प्रोडक्ट सेक्शन में डालते हैं तो आपकी लिस्टिंग की हेल्थ और जो उसकी वेल्थ है, यानी कि उसकी रैंक है, वो दोनों डाउन जाएंगी। अगेन, जब भी कोई लिस्टिंग पुअर परफॉर्म कर रही होती है, उसकी रैंक कम होती है, वहां पर आपकी लिस्टिंग को कोई इंपॉर्टेंस दे ही नहीं रहा है, गूगल मैनुअली चेक नहीं कर रहा है। लेकिन आप इस तरह की ट्रिक यूज करते हैं और आपको थोड़ी बहुत रैंक मिलनी शुरू होती है, तो फिर गूगल के सिस्टम आपकी लिस्टिंग को चेक करेंगे और जैसे ही वो सर्विसेज को देखेंगे प्रोडक्ट सेक्शन में तो लिस्टिंग को सस्पेंड किया जा सकता है। सो प्लीज मेक श्योर कि आप सर्विसेज को हमेशा अपने लैंडिंग पेज पर ऐड करें, जहां पर भी जो भी इंफॉर्मेशन ऑथेंटिक तरीके से देने का ऑप्शन है वही करें, बट ये इस तरह के हैक ना करें कि सर्विस को हम प्रोडक्ट में डाल देंगे तो गूगल के सिस्टम आंख मूंद कर बैठे हैं, वो इसे चेक नहीं कर पाएंगे, लिस्टिंग सस्पेंड होगी और वापस नहीं आएगी। अगली प्रॉब्लम है अपनी gmb listing वाली जो जीमेल आईडी है उसको एज डेली ड्राइवर यूज करना। कई सारे बिजनेस ओनर्स क्या करते हैं कि उन्होंने अपनी जो उनकी प्राइमरी जीमेल आईडी होती है उसी से उन्होंने लिस्टिंग को बनाया हुआ है, वही जीमेल आईडी उनके फ़ोन पर एक्चुअली में लॉग्ड इन होती है और यूज़ हो रही होती है। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपकी जिस भी जीमेल आईडी से आपकी गूगल लिस्टिंग कनेक्टेड है उसको अपने फ़ोन से लॉग आउट कर दीजिए और यूज़ करिए कोई दूसरी जीमेल आईडी बनाकर। ऐसा इसलिए करना है क्योंकि जब आप नॉर्मली गूगल मैप को यूज़ करते हैं तो हो सकता है कि आप कभी किसी बिजनेस को रिव्यू देंगे, हो सकता है कभी किसी बिजनेस की कंप्लेंट करेंगे, कुछ सजेस्ट करेंगे, कुछ ना कुछ होता रहेगा। आप नहीं करेंगे तो आपका फ़ोन यूज़ करके मे बी घर के किसी बच्चे ने, किसी बड़े ने कुछ भी कर दिया। ये एक प्रॉब्लम है बिकॉज जब आप एक नॉर्मल कंज्यूमर की तरह बिजनेसेस को इधर उधर रिव्यू दे रहे होते हैं, that's fine, totally fine, because आपकी कोई बिजनेस लिस्टिंग नहीं है, गूगल आपके ऊपर कोई एक्शन नहीं ले सकता है। लेकिन अगर आपकी बिजनेस लिस्टिंग है तो फिर गूगल आपको एज बिजनेस ओनर देख रहा है। अगर आप किसी दूसरे बिजनेस को रिव्यू करते टाइम कोई उल्टा सीधा फोटो अपलोड कर देते हैं जो गूगल की पॉलिसीज के अगेंस्ट है, या फिर कोई ऐसा टेक्स्ट यूज करते हैं, कोई ऐसा वर्ड यूज करते हैं गुस्से में जो Google maps की पॉलिसीज के अगेंस्ट है, तो वो आपकी प्रोफाइल के ऊपर एक्शन लेगा और आपकी प्रोफाइल से आपकी gmb listing कनेक्टेड है, सो आपकी gmb listing भी सस्पेंड हो सकती है, उसके ऊपर भी स्ट्राइक आ सकती है, उसकी जो हेल्थ है और वेल्थ है दोनों डाउन जा सकती है। सो अपनी लिस्टिंग की हेल्थ के लिए एक और जीमेल आईडी बना लीजिए और उसको अपने फोन में लॉगिन करिए, लेकिन अपनी gmb listing, gbp listing वाली जीमेल आईडी को डेली यूज करना बंद कर दीजिए। अगली प्रॉब्लम है रिव्यूज को रिप्लाई ना करना। वेल I know कभी आपको अच्छे रिव्यूज मिलते हैं, कभी आपको खराब रिव्यूज मिलते हैं, एंड इट्स टोटली फाइन, इसमें कोई भी गड़बड़ नहीं है। कभी आप बिजी हो सकते हैं, कभी आप फ्री हो सकते हैं, लेकिन एक रूल बना लीजिए, किसी को अपने ऑफिस में, किसी को अपने शॉप में, स्टोर में एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दीजिए कि वो रिव्यूज़ को रिप्लाई करे। जब भी आप पॉजिटिव रिव्यूज़ का रिप्लाई करते हैं तो गूगल आपकी लिस्टिंग को थोड़ा सा पॉजिटिव बूस्ट देता है। जब आप नेगेटिव रिव्यूज़ को भी सही से रिप्लाई करते हैं, तमीज़ से रिप्लाई करते हैं, तो भी आपकी लिस्टिंग का जो रेपुटेशन है वो ऊंचा बढ़ता है। आपको हमेशा ध्यान रखना है कि कोई आपको रिव्यू देते वक्त हो सकता है थोड़ा बहुत पर्सनल होकर अटैक करके आपको रिव्यू दे, कुछ you know उल्टा सीधा बोल देता है, लेकिन एज ए बिजनेस ओनर ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उसे उसी तरह से उसी की ज़बान में गुस्से में रिप्लाई ना करें। अगर आप थ्रेटन करते हैं, अगर आप you know जो रिव्यू दे रहा है उसकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, बिकॉज वो कस्टमर है आपके पास, हो सकता है उसका फोन नंबर हो, हो सकता है एड्रेस हो, हो सकता है कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपके पास है, उसे आपको रिव्यू के रिप्लाई में गुस्से में नहीं देना है। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने कस्टमर की इंफॉर्मेशन को प्रोटेक्ट करें इवन जब वो आपसे नाराज़ है। तो आप you know बहुत सारी स्ट्रैटेजीज हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं नेगेटिव रिव्यू को रिप्लाई करने में, जिसके बारे में हमने बहुत सारे वीडियोस में बात की हुई है। इसका लिंक आपको टॉप राइट कॉर्नर में दिखाई दे रहा होगा। बट गुस्से में नेगेटिव तरीके से नेगेटिव रिव्यू का रिप्लाई नहीं देना है, आराम से आहिस्ते से देना है, मेच्योर होकर रिप्लाई देना है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आपकी लिस्टिंग का एड्रेस। यस I know आपने अपनी लिस्टिंग का एड्रेस सही डाला होगा, लेकिन क्या आपका मैप पिन ठीक है? जब भी हम किसी भी लिस्टिंग को बनाते हैं तो आपको अपना एड्रेस डालने का ऑप्शन मिलता है, पिन कोई भी नहीं चेक करता है ढंग से। जाकर देखिए कि जो आपने एड्रेस डाला है उस एड्रेस के साथ में जो ये पिन दिखाई दे रहा है यहां पर, ये एकदम सही जगह पर है। और सिर्फ ऐसा ना हो कि अगर आपकी you know आपका बिजनेस किसी कंपाउंड में है तो आप उस एग्जैक्टली कंपाउंड के ऊपर मैप को पिन को छोड़ दें। नहीं, आपका बिजनेस जिस भी बिल्डिंग में है उस बिल्डिंग के एंट्रेंस के पास ये मैप पिन होना चाहिए। अगर एंट्रेंस के पास ये मैप का पिन नहीं होगा और कहीं you know बड़ी बिल्डिंग है उसके बीच में आपने कहीं मैप का पिन ड्रॉप कर दिया, तो हो सकता है गूगल का जो सिस्टम है वो कहीं पीछे वाली किसी एंट्रेंस, पीछे वाली गली से रास्ता ढूंढ ले और उस रास्ते को गूगल मैप पर रेकमेंड करना शुरू कर दे। ये आपकी लिस्टिंग के डायरेक्शन एक्शन वाला जो जितने भी एक्शंस होते हैं उनको ख़राब कर सकता है, बिकॉज गूगल मैप को कॉन्स्टेंटली चाहिए कि मुझे अपने यूज़र को, गूगल मैप के यूज़र को जल्दी से जल्दी आपके बिजनेस तक पहुंचाना है। आपने अपनी बिल्डिंग का पीछे वाला पॉइंट मैप पिन की तरह सेलेक्ट किया हुआ है तो वो पीछे वाली गली पकड़ाएगा। तो हमेशा अपने कंपाउंड का जो एंट्रेंस वाला पार्ट है वहां पर इस मैप पिन को आपको ड्रॉप करना है। अपनी लिस्टिंग पर लॉगिन करिए, एड्रेस वाले सेक्शन में जाइए, यहां पर एडजस्ट बटन पर क्लिक करिए और सही से प्रॉपरली एडजस्ट करके सही जगह पर मैप का पिन डालिए। आपकी लिस्टिंग बेटर रैंक करेगी, आपका कस्टमर्स, आपके विजिटर्स आपके स्टोर पर, ऑफिस पर, शॉप पर टाइम से पहुंच पाएंगे।
सो ये थे कुछ google my business की कॉमन मिस्टेक्स जो लिस्टिंग्स को बहुत भारी पड़ती हैं, उनकी हेल्थ को भी नुकसान पहुंचाती है, यानी कि उनकी सस्पेंड होने के चांसेस को बढ़ा देती है और उनकी वेल्थ को यानी कि लीड्स और रैंक को भी अफेक्ट करती हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में और local seo को और स्ट्रॉन्ग करने के तरीकों के बारे में बात करते हैं। तब तक के लिए keep practicing, keep learning. Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.